Friends, welcome to my channel. Here is Parminder. आज की Sunday Special recipe में हम बनाने जा रहे हैं आलू और पोहे का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता, जो आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने आलू ले लिए हैं उबाल कर और साथ में ले लिया है आधा कप पोहे का। तो पोहे को हम सबसे पहले वॉश कर लेंगे। इसको एक ही पानी में वॉश किया है मैंने, क्योंकि मेरे पास ये पतले पोहे हैं। अगर आपके पास मोटे पोहे हैं तो उसे थोड़ी देर के लिए भिगो कर रखें और उसके बाद ही उसका पानी निकालिएगा आप। अगर आपके पास पोहे नहीं हैं तो आप चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पर। तो अब इसको हम सूखने के लिए रख देते हैं। तो उतनी देर में हम आलू को कद्दूकश कर लेंगे। आलूओं को कद्दूकश करने से बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आ जाता है और ये स्मूथ हो जाते हैं। तो आलू हमारे कद्दूकश हो गए हैं, तो इसमें हम ये पोहा डाल देते हैं। ये सूख गया है और थोड़ा सा फूल भी गया है, तो इसमें मिक्स कर लेते हैं आलूओं में इसको। साथ में डाल दी है हरी मिर्ची दो, थोड़ा सा धनिया डाल दिया है। अब मसाले डाल देंगे। एक चम्मच नमक डाला है इसमें, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च डाल दी है आधा चम्मच, चाट मसाला भी आधा चम्मच डाल दिया है, आधा चम्मच डाला है काला नमक और आधा चम्मच ही डाल दिया है भुने जीरे का पाउडर। इन सबसे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाता है हमारी recipe में। अब इसमें ऐड कर रही हूँ चार चम्मच भर के ब्रेड क्रम्स के, ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छी सी हो जाए। तो अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करके एक डो तैयार कर लेंगे इसका। तो ये हमारा डो बन के तैयार है। अब इसकी हम कटलेट्स बनाकर देख लेते हैं। अगर आसानी से बन रहे हैं तो ठीक है, वरना थोड़े से ब्रेड क्रम्स इसमें और डाल देंगे हम। अब थोड़ा सा मुझे पतला लग रहा है तो दो चम्मच भर के ब्रेड क्रम्स के मैंने और डाल लिए हैं इसमें, और इसको भी अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर से बना के देखेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब अब हम इसके कटलेट्स बना लेते हैं। आप चाहे कोई भी शेप में बना सकते हैं, जैसे भी आपको शेप पसंद हो। तो मैं तो इसे सिलेंड्रिकल शेप में बना रही हूँ। अब इसको हम कोट करेंगे सूजी के साथ। आप चाहें सूजी का यूज़ करें, वरना स्किप भी कर सकते हैं इस स्टेप को। सूजी से कोट करके आप इसे फ्रिज में स्टोर भी करके रख सकते हैं। ये हफ्ता ख़राब नहीं होते हैं। जब भी कोई मेहमान आए या बच्चों के, के टिफ़िन के लिए हमें कोई Snacks डालने हों तो ये फटाफट से निकालिए और बनाकर दे सकते हैं आप बच्चों को।
तो अब कढ़ाई में रख लिया है तेल, इसको अच्छी तरह से पहले गर्म किया और अब इसको मीडियम फ्लेम पर कर लेंगे और इसमें हमारे जो कटलेट्स बना के रखे हैं हमने वो डालते जाएंगे। एक बार में जितने कटलेट्स आएंगे हम उतने ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे वरना उनको फ्राई करना मुश्किल हो जाएगा हमें। और एक बार में मैंने छः से सात ही कटलेट्स डाले हैं और इसके बाद थोड़ा सा दो से तीन मिनट तक इसे ऐसे पड़ा रहने देंगे। उसके बाद फॉक की मदद से इन्हें हिलाएंगे, करछी का यूज़ नहीं करेंगे वरना ये टूट भी सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो फॉक की मदद से ही इनको आगे पीछे करके हम सेक लेंगे। मीडियम आंच पर रखेंगे वरना सूजी जल्दी से ऊपर से रेड कलर की हो जाएगी, अंदर से कच्चे रह जाएंगे हमारे कटलेट्स। तो मीडियम आंच पर इन्हें धीरे-धीरे बनाना है और उसके बाद जैसे ही इनका कलर थोड़ा चेंज होगा तो हम इसको निकाल लेंगे। और अब बाकी के जो कटलेट्स बने हैं उन्हें भी हम फ्राई कर लेते हैं फटाफट से। तो ये बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता है, चाहे आप इसे टी टाइम, इवनिंग टाइम में बनाइए, चाहे सुबह बनाइए, जब भी टाइम लगे बनाइए और खाइए। तो अब इसके बाद जो आलू के बाकी के कटलेट्स बने हैं, बचे हुए थे, जिन पर हमने सूजी की कोटिंग नहीं की थी, वो भी हमने डाल दिए हैं, उनको फ्राई कर लिया है। तो कितना सुंदर सा कलर आ गया है। तो ये हमारे कटलेट्स बन के बिल्कुल तैयार हैं। और ये देखिए अंदर से कितने सॉफ्ट हैं और ऊपर से crunchy बने हैं बिल्कुल ही। तो आप भी इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए अपने संडे का। जब भी कभी कोई पार्टी फंक्शन हो तब भी आप ये Snacks बनाकर रख सकते हैं और फटाफट से तल के अपने मेहमानों को पेश कर सकते हैं। बच्चों को भी ये बहुत ही पसंद आएगा और घर में सबको बहुत ही पसंद आने वाले हैं। सो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। इसे अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करेंगे आप। So thanks for watching and subscribe my channel and press the bell icon for more and more videos. Thank you.